जय माँ काली दोस्तों, आपके प्यारे चैनल स्वप्न शास्त्र में आपका स्वागत है। आपके इस प्यारे चैनल में हम आपको आपके सपनों से जुड़े रहस्यों की जानकारी देते हैं, इसलिए हमारे किसी भी वीडियो को मिस ना करें और नियमित रूप से हमारे हर वीडियो को देखते रहें। आज भी हम आपको एक ऐसे ही सपने का गूढ़ रहस्य बताने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगा। और आपसे ये भी कहना चाहेंगे कि यदि आपने हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के बगल में मौजूद बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए, ताकि जैसे ही हम कोई भी वीडियो अपलोड करें आपको तुरंत उसकी जानकारी हो जाए। तो आइए आज चलते हैं आपको एक नई यात्रा पर लेकर जो आपके सपनों से जुड़ी हुई है, और ये है बिल्लियों से जुड़ी हुई यात्रा। जी हाँ, हमारे एक दर्शक ने हमसे पूछा है कि अगर सपने में बिल्ली को देखते हैं तो उसका क्या संकेत है। बिल्ली बिल्ली माँ लक्ष्मी को बहुत प्रिय है, इसलिए इसका संकेत भी बहुत बड़ा होता है। अब अवस्था की बात आती है, बिल्ली को आपने किस रूप में देखा है, किस अवस्था में देखा है, ये सारी बातें मायने रखती हैं। तो हमारे जिन दर्शक ने पूछा था उनके इस सवाल से कई तरह के जवाब आपके सामने आने वाले हैं। तो आपको बता दें, सबसे पहले बिल्ली के बारे में। बिल्ली जो आम तौर पर भारत में लोग जल्दी पालना नहीं चाहते, बिल्ली को अपशकुन के रूप में भी देखते हैं बहुत सारे लोग, लेकिन यहाँ सच्चाई कुछ और ही है। बिल्ली दरअसल आप देखेंगे माँ लक्ष्मी के वाहन उल्लू से मिलता जुलता चेहरा होता है बिल्ली का, यानी उल्लू और बिल्ली दोनों ही माँ लक्ष्मी को बहुत प्रिय हैं। इसलिए बिल्ली को यदि अपशकुन के रूप में देखा जाता है तो यहाँ पर भी कुछ भ्रांतियां हैं, इन्हें भी सुधारना होगा। कई लोग बिल्ली को सपने में देखने के बाद भयभीत हो जाते हैं, डर जाते हैं कि आने वाला समय उनका खराब होने वाला है। तो ये आवश्यक नहीं है कि आने वाला समय खराब ही हो। हो सकता है कि बिल्ली आपको सपने में आकर किसी विपत्ति से चेतावनी देने का प्रयास कर रही हो, या हो सकता है आपके लिए किसी अच्छा संकेत को बताने की कोशिश कर रही हो। तो चलिए अब आते हैं, बिल्ली को यदि आपने सपने में देखा है तो इसका क्या है रहस्य।
अगर आपने बिल्ली को साधारण तरीके से देखा है, बिल्ली को टहलते हुए देखा है और बिल्ली को इधर से उधर भागते हुए देखा है तो चिंता करने की कोई भी बात नहीं है। बिल्ली सामान्य तौर पर खुले में विचरण करने वाली प्राणी होती है और ये जान लीजिए कि बिल्ली जहाँ भी जाती है, वहाँ माँ लक्ष्मी का कुछ न कुछ अंश अवश्य जाता है। अगर आपने बिल्ली को दूध पीते हुए देखा है या अगर आप बिल्ली को दूध पिला रहे हैं, सपने में ऐसा देखा है तो ये तो बहुत ही शुभ संकेत है कि आप माँ लक्ष्मी की कृपा पाने वाले हैं और माँ लक्ष्मी आपके ऊपर प्रसन्न हो सकती हैं। आपका अभी का जीवन जैसा भी चल रहा है, हो सकता है कि आने वाला समय आपका और भी तेज़ी से अच्छा हो जाए और माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर तेज़ी से बरसने लगे। इसलिए बिल्ली को दूध पीते हुए या दूध पिलाते हुए देखने वाला सपना बुरा नहीं है। अब आते हैं कि बिल्ली ने अगर सपने में आपका रास्ता काट दिया तो ऐसे में क्या करें? तो दोस्तों, ये भी बहुत बड़ी चिंता की बात नहीं है। बिल्ली आपके सामने से जब गुजर रही है तो आपको ये समझना चाहिए कि बिल्ली आपको कोई संकेत दे रही है आने वाली विपत्ति का। अगर बिल्ली आपके सामने, आपके दाईं ओर से बाईं ओर मतलब राइट से लेफ़्ट की ओर जा रही है तो आपको कुछ क्षण के लिए संभल जाना होगा। अगर आपने सपने में देखा है कि बिल्ली आपका रास्ता काट रही है और राइट से लेफ़्ट जा रही है तो कुछ क्षण के लिए संभल जाइए और अगर उस बीच कोई अन्य व्यक्ति उस रास्ते को पार नहीं करता है तो एक कदम पीछे मुड़कर पीछे की ओर चल लीजिए और फिर आप आगे बढ़ सकते हैं। ये आपको किसी भी विपत्ति से बचाने के लिए कारगर होगा। और अगर बिल्ली बाईं ओर से दाईं ओर, यानी लेफ़्ट से राइट दिशा में जा रही है और आपने सपने में ऐसा देखा है तो ये एक शुभ संकेत है। बाईं ओर से दाईं ओर जाना यानी आपके लिए रास्ता खोलना। रास्ता खोल रही है और आप जिस भी कार्य के लिए आगे जा रहे हैं, वो कार्य सफल होगा। तो ये आपने अगर सपने में देखा है तो समझ जाइए कि आपका आने वाला समय सुधरने वाला है। अब आते हैं अगले सपने पर बिल्ली से जुड़े हुए। अगर आपने देखा है कि बिल्ली आपस में लड़ रही हैं, दो बिल्लियाँ लड़ रही हैं तो ये निश्चित तौर पर अच्छा सपना नहीं है। ये गृह कलेश का संकेत देता है।
इसका मतलब हो सकता है कि आपके घर में कोई बहुत बड़ा वाद विवाद होने वाला हो। संभव है कि आपके घर में जितने भी सदस्य हैं उनका आपसी विवाद इतना बढ़ जाए कि उसको सुलझाने के लिए बाहर जाना पड़े, बाहर के लोगों की सहायता लेनी पड़े या घर टूटने तक की नौबत आ सकती है। तो इसलिए ऐसी स्थिति में तत्काल आपको तुरंत माँ लक्ष्मी की कृपा के लिए आगे आना चाहिए और भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की प्रतिमा अथवा उनकी तस्वीर के आगे नतमस्तक होकर उनकी पूजा आराधना शुरू कर देनी चाहिए। ये कहते हुए कि जिस प्रकार आपकी जोड़ी बनी हुई है और आप सबके ऊपर कृपा करते हैं, वैसे ही हमारे ऊपर भी कृपा कीजिए और हमारे परिवार में किसी भी तरह का गृह कलेश उत्पन्न ना हो। तो ये एक बहुत बड़ा गृह कलेश होने का संकेत देता है, इसलिए आपको तत्काल संभल जाना चाहिए। अब अगर आपने देखा है कि सपने में कोई बिल्ला और बिल्ली आपस में लड़ रहे हैं, एक दूसरे को नोच रहे हैं, तो ये आपके दाम्पत्य जीवन में खटास लाने का संकेत हो सकता है। संभव है कि आपका और आपके जीवन साथी का आपस में कोई मनमुटाव उत्पन्न हो जाए, तो आपको तत्काल संभलना होगा और ऐसी स्थिति में भगवान शिव और माँ पार्वती की स्तुति करनी चाहिए कि आपका जीवन पूरी तरह से सुचारू रूप से चले और आपस में किसी तरह का वाद विवाद ना हो, आपका दाम्पत्य जीवन मधुर रहे। अब आते हैं अगले सपने पर, जिसमें बिल्ली ने बच्चों को जन्म दिया है या फिर बिल्ली अपने बच्चों के साथ खेल रही है या फिर बिल्ली के बच्चे आपके घर में इधर से उधर खेल रहे हैं, भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, तो ये बहुत ही शुभ संकेत हो सकता है। हो सकता है कि आपके घर में, आपके यहाँ नई किलकारियाँ गूंजने वाली हों, हो सकता है कि आपके घर में बच्चों का जन्म होने वाला हो, या ये भी संभव है कि आपके घर में आपके रिश्तेदारों के यहाँ ऐसी खुशियाँ आने वाली हों और साथ ही आपको बहुत यश मिलने वाला है, आपकी प्रतिष्ठा मान सम्मान में वृद्धि होने वाली है। बिल्ली के बच्चे खुशहाली के प्रतीक होते हैं और वे आपके रोम रोम को हर्षित कर देते हैं, खुश कर देते हैं। इसलिए बिल्ली के बच्चों को खेलता हुआ देखना, बिल्ली को अपने बच्चों के साथ खेलते हुए देखना या बिल्ली की ओर से बच्चों को जन्म देते हुए देखना, ये एक अच्छा संकेत है। इससे घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। बस आपको ये मानकर चलना चाहिए कि माँ लक्ष्मी आपसे खुश हैं और आपके जीवन में खुशहाली आने वाली है।
इसी तरह से अगर आपने देखा है कि सड़क पर या कहीं पर भी बिल्ली और कुत्ते के बीच झगड़ा हो रहा है तो ये आपको सतर्क करने के लिए है। आपका किसी पड़ोसी या रिश्तेदार के साथ किसी तरह का मनमुटाव या झगड़ा हो सकता है, वाद विवाद हो सकता है, इसलिए ये आपको संकेत दे रहा है कि आप तत्काल संभल जाइए, किसी से भी बेवजह उलझने की कोशिश न करें, कोशिश कीजिए हर बात को आराम से सुलझा लें। तो इसलिए बिल्ली के सपनों के कई मतलब हो सकते हैं। यहाँ आपको हमने हर तरह के अवस्था के मतलब बता दिए हैं। अब आते हैं बिल्ली के रंग को लेकर। बिल्ली भी अलग-अलग रंग की होती है। अगर आपने सपने में काली बिल्ली देखी है तो ये आपके लिए थोड़ा खतरनाक स्थिति हो सकती है। हो सकता है कि आपके जीवन में कोई विपत्ति आने वाली हो और आपको संकेत दिया जा रहा है उससे संभलने का। इसी तरह से अगर आपने सपने में सफेद बिल्ली देखी है तो ये आपके जीवन को और उज्जवल बनाने का संकेत है। और बिल्ली अगर मिश्रित रंग की है, अलग-अलग रंग है, उसमें चितकबरी बिल्ली है, लाल है, सफेद है, उसमें काला रंग भी है, सब मिला-जुला रंग है, तो इसका मतलब आपका जीवन सामान्य तरीके से तो चलेगा ही, धीरे-धीरे आप उन्नति की ओर आगे बढ़ेंगे। तो ये थी बिल्ली के रंगों से जुड़ी हुई जानकारी, अगर सपने में आपने ऐसी बिल्लियां देखी हैं तो। तो साथियों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई जानकारी वाले, नए सपने का संकेत और रहस्य बताने वाले वीडियो के साथ आपसे फिर मिलेंगे जल्द ही। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तत्काल सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं जल्दी ही। नमस्कार, जय मां काली।